Karnataka में अप्रैल मई में विधानसभा चुनाव है, लेकिन राज्य का सियासी पारा अभी से काफी बढ़ गया है। इधर BJP अपनी सत्ता बचाने की चुनौती से जूझ रही है, तो वहीं कांग्रेस सत्ता में वापसी का दम भर रही है। इस बीच नेताओं की बयानबाजी भी तेज हो गई है। अब BJP नेताओं को चप्पलों से पीटने की बात भी कही जा रही है। तो किसने कहा कि पीएम मोदी के नाम पर वोट मांगे तो उन्हें चप्पलों से पीटा जाए? देखते हैं ये रिपोर्ट। Karnataka में श्री राम सेना के चीफ Pramod Mutalik ने पीएम मोदी के नाम पर वोट मांगने के लिए BJP नेताओं पर निशाना साधा है। कारवार में Pramod Mutalik ने कहा, अगर वो डोर टू डोर प्रचार के दौरान पीएम मोदी का नाम लेते हैं तो BJP के नेताओं को चप्पलों से पीटे। श्री राम सेना के चीफ Pramod Mutalik ने कहा, वो नालायक हैं, ये बेकार लोग पीएम मोदी का नाम लेते हैं, लेकिन वो अपने कार्यकर्ताओं की समस्याओं को नहीं समझेंगे। हिंदू सेना प्रमुख ने BJP नेताओं को मोदी के नाम और तस्वीर का उपयोग किए बिना मतदाताओं को लुभाने की कोशिश करने की चुनौती भी दी। उन्होंने कहा, इस बार बिना मोदी का नाम लिए वोट मांगे, पैम्पलेट और बैनर पर मोदी की तस्वीर नहीं होनी चाहिए। मतदाताओं से कहें कि आपने विकास किया है, आपने गायों को बचाया है, आपने हिंदुत्व के लिए काम किया है, शान से वोट मांगने की कोशिश कीजिए कि आपने इतना काम किया है। वो ऐसा नहीं करेंगे, वो फिर से आपके दरवाजे पर आएंगे और कहेंगे कि आप सभी से निवेदन है कि कृपया अपना वोट पीएम मोदी को दें। अगर वो पीएम का नाम लेते हैं तो उन्हें चप्पलों से मारो। इस बीच मुतालिक ने लोकायुक्त पुलिस में एक शिकायत दर्ज कर Karnataka के करकला विधानसभा क्षेत्र के हैबरी तालुका के शिवपुरा गांव में कथित बेनामी भूमि लेन देन की जांच की मांग की। इससे पहले मुतालिक ने दावा किया था कि उन्हें कुछ BJP नेताओं का समर्थन हासिल है, जिन्होंने चुनाव लड़ने के लिए आर्थिक मदद की पेशकश की थी। उन्होंने चुनाव लड़ने के अपने फैसले से पीछे हटने से भी इनकार किया है। खबरों के मुताबिक मुतालिक निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे। db live ki report.